Hello everyone, welcome to Exam Treasury. So आज के इस वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे जो जेएनयू की तरफ से जो डिफेंस कैटेगरी का जो कट ऑफ आया है, तो MA Political Science, MA International Relation और MAPolitics जो PISM है, तो इन तीनों का जो डिफेंस कैटेगरी का कट ऑफ है, किस रैंक पे एडमिशन हुआ है, किस मार्क्स पे और कौन सी कैटेगरी पे एडमिशन हुआ है 2023 में। तो जितने भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, या आप लोगों ने इस बार डिफेंस कैटेगरी के अंदर आप लोगों ने एडमिशन के लिए अप्लाई किया था लेकिन नहीं हो पाया है, तो आप Political Science के लिए चेक कर सकते हैं। तो डिफेंस के जितने भी जो बच्चे होते हैं उसके अनुसार से सीट रिजर्व्ड होती है हर एक कोर्स में। तो 5% जो टोटल कोर्स का सीट होता है उसका 5% रिजर्व्ड होता है डिफेंस कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, जो जिनके पेरेंट्स वार्ड हैं या तो सर्विंग है, रिटायर्ड है, तो उन सारे बच्चों के लिए। तो Political Science में सबसे पहले आज हम लोग, तो ये अब क्योंकि Political Science का ये सारा का जो कोड है HUQP 18, सो 18 इसी में आपको एक सिंगल एग्जाम के थ्रू ही Political Science, इंटरनेशनल रिलेशन या फिर MAPolitics तीनों कोर्सेज में आपको एडमिशन दी जाती है। सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं MA in International Relation and Area Studies. So इसका जो कोड है IRAM। सो इसका जो एडमिशन हुआ है प्रायोरिटी 6 पे, प्रायोरिटी 6 में मतलब कि जो लास्ट कैंडिडेट का जो एडमिशन हुआ है उनका प्रायोरिटी 6 था। अब आपका क्या प्रायोरिटी है इसके लिए आप जो है प्रोस्पेक्टस में देख सकते हैं, वहाँ पे प्रायोरिटी 1, प्रायोरिटी 2, प्रायोरिटी 10 तक का दिया गया है। अगर आपको नहीं पता है तो आप जो है 844887889 पे कॉल या मैसेज करके भी पूछ सकते हैं और आपको सारा डिटेल्स दिया जाएगा। और एग्जाम ट्रेजरी की तरफ से जो MA Political Science का प्रिपरेशन भी कराया जाता है, जहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस, Study Material सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। अब नेक्स्ट आते हैं, यहाँ पे आप देख पाइएगा ये आपका कट ऑफ मार्क्स है, ये कट ऑफ रैंक है। तो ये ओवरऑल रैंक नहीं है, लेकिन डिफेंस कैटेगरी के अंदर जितने भी बच्चे जो अप्लाई किए थे ये उनका रैंक है। सो, यहाँ पे अब जो मार्क्स है ये 55 मार्क्स है, ये आउट ऑफ 300 नहीं है, लेकिन ये जो मार्क्स दिया जाता है यहाँ पे जेएनयू की तरफ से इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज दिया जाता है। परसेंटेज का मतलब हो जाता है कि आपने 300 में जो भी स्कोर किया था उसको परसेंटेज के टर्म में, अगर आपको कन्वर्ट करना है कि ये परसेंटेज के टर्म में दिया गया तो आउट ऑफ 300 कितना कट ऑफ जाएगा, तो आपको 55 इंटू 3 करना है, यानी आउट ऑफ 300 165। सो 165 एंड अबव जिनका भी स्कोर था और जिन सारे स्टूडेंट ने डिफेंस कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया था उनका एडमिशन जो है जेएनयू की तरफ से MAIR में हो गया है।
अब नेक्स्ट यहाँ पे आ जाते हैं MAPolitics, जिसका जो कोड है वो है M A P I S M. So again P I S M का भी जो एडमिशन हुआ है, अगर हम प्रायोरिटी लिस्ट की बात करते हैं तो सिक्स परसेंटेज की बात करते हैं तो 56%, यानी कि अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं आउट ऑफ 300 कितना मार्क्स आया है तो 56 इंटू थ्री आपको करना है तो आपका आ जाएगा 168 मार्क्स पे। ये 168 मार्क्स है आउट ऑफ 300। और अगर हम लोग डिफेंस कैटेगरी के लिस्ट में रैंक की बात करते हैं तो टेंथ रैंक था जिस लास्ट कैंडिडेट का जिनका एडमिशन हुआ है। अब नेक्स्ट आ जाता है आपका MAPolitics, जिसका जो कोड है वो है P O L M. So again अगर Political Science के डिफेंस का प्रायोरिटी लिस्ट की बात करें तो सिक्स, यानी तीनों का जो है Political Science, I R और PISM तीनों में आपका सिक्स कैटेगरी पे ही एडमिशन हुआ है। प्रायोरिटी सिक्स के कैंडिडेट को लास्ट जो है एडमिशन दिया गया है। वहीं कट ऑफ की बात करते हैं तो अब बाकी तीनों में उन दोनों से सबसे ज़्यादा आपका Political Science का ही है, लेकिन ओवरऑल रैंक की बात करते हैं तो टेन है। अब जैसे देखिए एक ही स्टूडेंट होंगे जहाँ पे आपके टेन टेन रैंक पे आ जाते हैं, तो फिर प्रायोरिटी सिक्स के बेसिस पे वो डिटरमाइन कर लिया जाता है कि किसको। और दूसरा यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो बात हो जाती है कि आप जब जेएनयू का फॉर्म भर रहे हैं तो आपका फर्स्ट प्रायोरिटी क्या हो जाती है। सो इन टर्म्स ऑफ अगर हम लोग परसेंटेज की बात करते हैं कि एंट्रेंस एग्जाम में आउट ऑफ 300 जो टोटल मार्क्स होते हैं उसमें एटलीस्ट लास्ट कैंडिडेट का जिनका एडमिशन हुआ है तो अगेन 58 इंटू आपको 58.66, तो 0.66 का मान के चलिए ये टू मार्क्स हो जाते हैं, और 58 इंटू अगर 3 करते हैं तो आपका हो जाता है 174 और प्लस टू 176 मार्क्स पे एडमिशन हुआ है आउट ऑफ 300। सो आप अगर डिफेंस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो मैं आपको बता दूं डिफेंस कैटेगरी के लिए जो सेपरेट मेरिट लिस्ट आती है उसमें कट ऑफ काफ़ी लो होता है एज़ कंपेयर टू अगर हम लोग बात करते हैं जनरल कैटेगरी का, क्योंकि जनरल कैटेगरी में आपका यही 68% हो गया था। तो डिफरेंस की अगर हम लोग बात करें 10% यानी 30 मार्क्स का डिफरेंस हो गया था। जो फर्स्ट कट ऑफ आई थी जनरल कैटेगरी के लिए वो 205 थी, सेकेंड कट ऑफ 204 आई है। आ, बात हो रही है Political Science की। सो, ये पूरा आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है इसको समझना। और नेक्स्ट ईयर आप अगर आप डिफेंस कैटेगरी से हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी मार्क्स पे एडमिशन मिलेगा, ये हर एक साल वेरी करते रहता है। सो, कोशिश यही होनी चाहिए कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप एंट्रेंस में स्कोर कर पाएँ सो दैट आप सीट एटलीस्ट जेएनयू में सिक्योर कर पाएँ।
बाकी इसके अलावा कोई भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं, या फिर वीडियो के कमेंट में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। Will be sharing all the details. इसके अलावा भी आपके पास और कुछ इन्फॉर्मेशन है तो आप Whatsapp भी कर सकते हैं। सो, अगर आप न्यू हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल भी दबा लें, सो दैट जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होता है वो सारा आपको मिलता रहे। और क्लासेस के बारे में, study material, question bank, test series, इन सब के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कॉल या मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। So thank you and we wish you all the best.